दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, पीएम मोदी का बड़ा ऐलान, सभी देशवासी को मुफ्त में टीका, राज्य सरकार को नहीं करना होगा खर्च, सारा पैसा केंद्र का। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोरोना वैक्सीन को लेकर बड़ा ऐलान किया है। उन्होंने देश में सभी को मुफ्त में टीका देने का ऐलान किया है। पीएम मोदी ने कहा कि केंद्र सरकार सभी राज्यों को फ्री में टीका देगी, राज्य सरकार को एक भी पैसा खर्च नहीं करना होगा। देश के नाम अपने संबोधन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये बड़ा ऐलान किया है। उन्होंने अपने संबोधन में कहा कि 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस भी है। 21 जून से देश के हर राज्य में 18 साल से ऊपर के लोगों केंद्र सरकार राज्यों को मुफ्त वैक्सीन उपलब्ध कराएगी। देश के वैक्सीन निर्माताओं से कुल उत्पादन का 75% हिस्सा केंद्र सरकार खरीदेगी और उसे राज्य सरकार को मुफ्त में देगी। किसी भी राज्य सरकार को वैक्सीन के लिए कुछ भी खर्च नहीं करना होगा। शेष बचा हुआ 25% वैक्सीन निजी अस्पताल खरीदेंगे और जिन्हें निजी अस्पताल में वैक्सीन लगवाना हो वे भी निजी अस्पताल में पैसे देकर लगवा सकते हैं। अगली बड़ी खबर, देश में अब गरीब परिवारों को दिवाली तक मुफ्त में अनाज, पीएम मोदी बोले वैक्सीन पर भ्रम न पाले। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गरीबों के लिए एक और बड़ा ऐलान किया है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि अब गरीबों को दिवाली तक मुफ्त में अनाज दिया जाएगा। सरकार किसी भी परिवार को भूखे नहीं सोने देगी। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि 80 करोड़ देशवासियों को सरकार की तरफ से मुफ्त में अनाज मिलेगा। गरीब कल्याण योजना के तहत भारत सरकार गरीब परिवारों को मुफ्त अनाज मुहैया कराएगी। कोरोना की पहली लहर के दौरान भी सरकार ने गरीबों को मुफ्त अनाज मुहैया कराया था और इस साल भी यह सिलसिला जारी है। अगली बड़ी खबर, वैक्सीन लेने के बावजूद एक करोड़ से ज्यादा बिहारियों को नहीं मिला सर्टिफिकेट, लापरवाही सामने आने के बाद जागी सरकार। जी हाँ, बिहार में कोरोना वैक्सीनेशन का काम लगातार जारी है। बड़ी तादाद में राज्य के अंदर लोगों ने कोरोना की वैक्सीन ली है, लेकिन अब जो खबर सामने आ रही है उसके मुताबिक टीका लेने वाले लोगों को टीकाकरण कार्ड यानी प्रमाण पत्र नहीं दिया जा रहा है। स्वास्थ्य विभाग के निर्देश के अनुसार सभी टीकाकरण केंद्रों पर टीका लेने वाले प्रत्येक व्यक्ति को पहली खुराक दिए जाने के बाद टीकाकरण प्रमाण पत्र यानी कार्ड दिया जाना है। आंकड़े बता रहे हैं कि राज्य में एक करोड़ आठ लाख तैंतालीस हजार छः सौ सतासी ऐसे लोग हैं जिन्हें कोरोना की वैक्सीन लग चुकी है, लेकिन इन्हें इसका प्रमाण पत्र नहीं मिला है। अब नए सिरे से इन्हें टीकाकरण प्रमाण पत्र देने के निर्देश दिए गए हैं। आपको वैक्सीनेशन का प्रमाण पत्र मिला है नहीं, ये हमें कमेंट करके जरूर बताएं।
अगली बड़ी खबर, पटना में वैक्सीन की पहली डोज ले चुके दस हजार लोगों की खोजने में जुटी टास्क फोर्स। जी हां, पटना जिले में दस हजार ऐसे लोग हैं जिन्होंने कोरोना से बचाव के लिए पहला टीका तो ले लिया है, लेकिन दूसरा डोज लेने की जब बारी आई तो इनके द्वारा दिए गए मोबाइल नंबर पर संपर्क नहीं हो पा रहा है। ऐसे लोगों का मोबाइल नंबर ही अंकित नहीं है। अब ऐसे लोगों की दूसरी डोज देने के लिए जिला प्रशासन की ओर से खोजबीन शुरू कर दी गई है। दरअसल यह मामला तब प्रकाश में आया जब पटना जिले में लगभग अस्सी हजार लोगों को दूसरा डोज देने के लिए अभियान शुरू किया गया। अधिकारियों का कहना है कि जिन लोगों से संपर्क नहीं हो पा रहा है उनमें अधिकांश लोगों का मोबाइल नंबर संपर्क करने पर गलत बता रहा है, जबकि कुछ लोगों का मोबाइल नंबर बंद है। छानबीन में पता चला कि प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पर टीका लेने के बाद लोगों द्वारा जो कागजात दिए गए उनमें कई लोगों का मोबाइल नंबर ही अंकित नहीं किया गया है। इसमें डाटा एंट्री ऑपरेटर की गलती मानी जा रही है। इस काम में अब टास्क फोर्स से मदद ली जा रही है और खोजबीन शुरू कर दी गई है। अगली बड़ी खबर, राज्य के इस स्टेशन में जनरल टिकट के लिए रेल यात्रियों को नहीं करनी होगी मारामारी, मशीन से खुद निकाल सकेंगे टिकट। जनरल टिकट के लिए अब रेल यात्रियों को लाइन में लगकर अधिक समय तक प्रतीक्षा नहीं करनी होगी। मुजफ्फरपुर जंक्शन पर जल्द ही यात्री खुद मशीन से जनरल टिकट निकाल ट्रेन से यात्रा कर सकेंगे। इसके लिए जंक्शन पर जल्द ही चार ऑटोमेटिक टिकट वेंडिंग मशीन कार्य शुरू कर दी जाएगी। रेलवे की ओर से मुजफ्फरपुर जंक्शन को मशीनें उपलब्ध करा दी गई है। कोरोना संक्रमण में कमी के बाद जंक्शन पर मशीनें लगाने की तैयारी तेज हो गई है। सोनपुर रेल मंडल के वाणिज्यिक विभाग टीम जल्द ही चारों मशीनों को चालू कराएगी। यह मशीन एटीएम के तर्ज पर कार्य करेगा। यात्री मशीन पर अपने गंतव्य स्टेशन, रूट आदि की जानकारी के बाद किराए की राशि डालनी होगी। इसके बाद कुछ ही पलों में यात्री को टिकट उपलब्ध करा दी जाएगी। अगली बड़ी खबर, उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन बोले, बिहार में टेक्सटाइल और लेदर पॉलिसी जल्द, पांच मिनी फूड पार्क भी खुलेंगे। जी हां, उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन ने कहा कि केंद्र और राज्य सरकार के बीच तालमेल ऐसा माहौल बन रहा है कि बिहार में उद्यमियों की दिलचस्पी तेजी से बढ़ रही है। सोमवार को बिहार में कृषि आधारित उद्योग की संभावनाएं विषय पर सूचना प्रसारण मंत्रालय भारत सरकार के रीजनल आउटरीच ब्यूरो द्वारा आयोजित वेबिनार में उद्योग मंत्री ने कहा कि उनका विभाग एथेनॉल और ऑक्सीजन उत्पादन पॉलिसी के बाद बहुत जल्द टेक्सटाइल और लेदर पॉलिसी लाने की तैयारी में है। किशनगंज का पांजीपाड़ा चमड़ा उद्योग का गढ़ है। यहाँ से बेहतरीन चमड़ा देश विदेश तक जाता है। उसी के पास लेदर प्रोसेसिंग यूनिट का हब बनाने की कार्य योजना पर तेजी से काम चल रहा है। साथ ही उन्होंने कहा कि कई बड़ी कंपनियां बिहार आने के लिए प्रस्ताव दे चुकी है। कई कंपनियों के प्रस्ताव आ रहे हैं। उन्होंने एक और अहम जानकारी दी, बिहार के मुजफ्फरपुर के मोतीपुर में 400 करोड़ के मेगा फूड पार्क के बाद अब पांच मिनी फूड पार्क भी बिहार को मिलना तय हो गया है।
अगली बड़ी खबर, जमीन के दस्तावेज के लिए अब नहीं दौड़ना पड़ेगा, खतियान और नक्शा घर बैठे मिलेंगे। जी हाँ, सभी अंचलों में बन रहे रिकॉर्ड रूम के संचालन की नियमावली भूमि सुधार विभाग बना रहा है। रिकॉर्ड रूम में रखे गए दस्तावेज लोगों को कैसे उपलब्ध कराए जाएंगे, इसकी व्यवस्था नियमावली में होगी। नियम बनने के बाद किसी भी दस्तावेज के लिए लोगों को कर्मचारियों के पीछे दौड़ना नहीं पड़ेगा, घर बैठे ही वह ऑनलाइन दस्तावेज निकाल सकेंगे। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग अगले महीने तक नियमावली तैयार कर लेगा। उसके बाद लोगों को दस्तावेज उपलब्ध कराने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। जहां भी रिकॉर्ड रूम तैयार हो गया है वहां जल्द इसे एक्टिव कर दिया जाएगा। इसके लिए डाटा एंट्री ऑपरेटर का नियोजन बेल्ट्रॉन के माध्यम से किया जा रहा है। सभी जिलों में अपर समाहर्ता आधुनिक रिकॉर्ड रूम के लिए नोडल अधिकारी बनाए गए हैं। इसके साथ ही आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अभी सरकार सिर्फ जमीन के नक्शे को ऑनलाइन उपलब्ध करा रही है, नक्शा ऑफलाइन भी मिल रहा है। इसे डेढ़ सौ रुपये का भुगतान करके आप डाक से भी मंगा सकते हैं। बड़ी खबर, बिहार में कोरोना की रफ्तार पर लगा ब्रेक। पिछले 24 घंटे में सात सौ बासठ नए संक्रमित मिले। जहानाबाद व शेखपुरा में एक भी पॉजिटिव नहीं मिला। जी हां, बिहार में कोरोना संक्रमित के सात सौ बासठ नए मरीजों की पहचान पिछले 24 घंटे में हुई है। वहीं राज्य में पिछले 24 घंटे में एक लाख एक सौ तेरह सैंपल की कोरोना जांच की गई। राज्य में कोरोना का संक्रमण दर कम होकर जीरो दशमलव छिहत्तर फीसदी हो गई है। वहीं राज्य के दो जिले जहानाबाद और शेखपुरा में एक भी नए कोरोना संक्रमित नहीं मिले हैं। ग्यारह जिलों में दस से कम नए कोरोना संक्रमित की पहचान हुई है, जिसमें सबसे कम अरवल में एक, औरंगाबाद में तीन, बांका में दो, भोजपुर में छः, बक्सर में चार, जमुई में तीन, कैमूर में आठ, रोहतास में दो और शिवहर में चार नए संक्रमित की पहचान हुई है। अगली बड़ी खबर, नीतीश सरकार की पहल, बिहार में बिजली चोरी रोकने का बनेगा विशेष कैडर। जी हां, बिहार में बिजली चोरी पर अंकुश लगाने के लिए विशेष कैडर बनेगा। यह कैडर विद्युत निरीक्षालय के तहत काम करेगा। इस कैडर में कर्मी बिजली कंपनी के बदले ऊर्जा विभाग के अधीन काम करेंगे। कैडर बनाने की तैयारी विभागीय स्तर पर की जा चुकी है। जल्द कैबिनेट के समक्ष इसका प्रस्ताव ले जाया जाएगा। विभागीय अधिकारियों के अनुसार कैडर में हर जिले में एक विशेष इकाई काम करेगी। इस विशेष इकाई के मुख्य अधिकारी अधीक्षक अभियंता होंगे। उनके अधीन कार्यपालक अभियंता, सहायक अभियंता और कनीय अभियंता होंगे। इंजीनियरों के अलावा चतुर्थ वर्गीय कर्मी और डेटा एंट्री ऑपरेटर भी होंगे। इन सभी पदों को मिलाकर राज्य भर में तीन सौ से अधिक लोगों की बहाली की जा सकती है। नाम के अनुसार कैडर का भी काम होगा। आपको बता दें कि बिजली कंपनी सप्लाई के अलावा बिजली चोरों के खिलाफ छापेमारी किया करती है, लेकिन विभाग का यह कैडर केवल छापेमारी का ही काम करेगा। न केवल उपभोक्ताओं की ओर से की जाने वाली चोरी, बल्कि कंपनी के कर्मियों की ओर से किए जा रहे गलत कार्यों पर भी यह नजर रखेगा।
अगली बड़ी खबर, मानसून के पहले बिहार में बाढ़ को लेकर तैयारी होगी पूरी, सीएम नीतीश ने दिए कई निर्देश। जी हां, मानसून की एंट्री के पहले बिहार में बाढ़ को लेकर सुरक्षात्मक कार्य पूरे कर लिए जाएंगे। मुख्यमंत्री नीतीश कल राज्य में बाढ़ और सुखाड़ को लेकर कई हाई लेवल मीटिंग की, जिसमें उन्होंने कई दिशा निर्देश दिए। मुख्यमंत्री ने कहा कि 13 जून के पहले बाढ़ को लेकर सारी तैयारी पूर्ण रखें। आपदा प्रबंधन विभाग लगातार मॉनिटरिंग करते रहे। पहले के बाढ़ के अनुभवों को ध्यान में रखते हुए योजनाबद्ध ढंग से काम करें। हर चीज़ों पर नज़र बनाए रखें। बाढ़ की स्थिति में तटबंधों की निगरानी हेतु विशेष सतर्कता बरती जाए। निगरानी कार्य में लगाए जाने वाले लोगों का विशेष परीक्षण कराएं। बाढ़ की स्थिति में प्रभावित क्षेत्रों का टीम बनाकर सही आकलन करवाएं। साथ ही सीएम नीतीश ने बाढ़ राहत एवं बचाव कार्यों में लगाए जाने वाले सभी लोगों का शत प्रतिशत टीकाकरण कराने को कहा है। अगली बड़ी खबर, खास होगा लालू का चौहत्तरवां जन्मदिन, गरीबों को खाना खिलाकर जश्न मनाएगी आरजेडी। जी हां, चारा घोटाला मामले में सजायाफ्ता आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव भले ही जमानत पर जेल से बाहर आ गए हों, लालू यादव तीन साल के अंतराल के बाद अपने जन्मदिन पर परिवार के बीच मौजूद होंगे। ग्यारह जून को उनका चौहत्तरवां जन्मदिन है, लेकिन इस मौके पर कोरोना वायरस को देखते हुए पार्टी की तरफ से कोई बड़ा आयोजन नहीं किया जाएगा। आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने पार्टी के नेताओं और कार्यकर्ताओं को दिशा निर्देश जारी किया है कि पार्टी सुप्रीमो के जन्मदिन के मौके पर 11 जून को वह गरीबों को भोजन जरूर कराएं। साथ ही आपको बता दें कि लालू के चौहत्तरवें जन्मदिन को राष्ट्रीय जनता दल सामाजिक न्याय सद्भावना दिवस के रूप में मनाएगी। अगली बड़ी खबर, सितंबर में जारी हो सकता बिहार में पंचायत चुनाव का शेड्यूल, ईवीएम मंगाने की शुरू हुई तैयारी। कोरोना महामारी के कारण निर्धारित समय पर होने वाला पंचायत आम चुनाव टल गया है, लेकिन राज्य निर्वाचन आयोग अगले दो से तीन महीनों में एक बार फिर से पंचायत आम चुनाव कराने की तैयारी में जुट गया है। आयोग ने पंचायत आम चुनाव बैलेट पेपर से नहीं बल्कि ईवीएम से ही कराया जाएगा। यह माना जा रहा है कि आयोग दिसंबर के पहले त्रिस्तरीय पंचायत आम चुनाव संपन्न करा लेगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में अंडा उत्पादन के लिए गरीबों को चूजा देगी सरकार, साठ हजार से अधिक की होगी आमदनी, अनुदान में राशि भी मिलेगी। जी हाँ, पशुपालन विभाग द्वारा केंद्र प्रायोजित योजना के तहत अनुसूचित जाति के गरीबों को अंडा उत्पादन कर जीविकोपार्जन के लिए महज दस रुपये की दर से पैंतालीस चूजा और अन्य सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएगी। पिछड़े जिलों में इस योजना पर विशेष बल दिया गया है। राष्ट्रीय पशुधन मिशन से इन लाभुकों को न सिर्फ अट्ठाईस दिन का तैयार चूजा उपलब्ध कराया जाएगा, बल्कि नाइट शेल्टर और वाटर फीडर के लिए अनुदान भी दिया जाएगा। आपको बता दें कि इस योजना के तहत चूजा के अलावा पशुपालन विभाग द्वारा नाइट शेल्टर और वाटर फीडर से प्रति लाभुक पंद्रह सौ रुपये का अनुदान भी दिया जाएगा। अट्ठाईस दिन का चूजा अगले पाँच महीने में अंडा उत्पादन के लिए तैयार होगा, जिससे प्रति वर्ष दो सौ चालीस अंडा का उत्पादन होगा। इससे संबंधित मुर्गा पालकों को वर्ष में कम से कम साठ हजार रुपये की आमदनी होगी।
अगली बड़ी खबर, बिहार में अब नहीं बचेंगे शराबी और धंधेबाज, टोल फ्री नंबर पर शिकायत करते ही 24 घंटे में होगी कार्रवाई। बिहार में शराब पीने और बेचने वालों का बचना अब मुश्किल होने जा रहा है। दरअसल इनके खिलाफ कोई भी शिकायत अब पुलिस अधिकारी दबाकर नहीं बैठ सकेंगे। शराब के मामलों में शिकायत करना भी अब आसान हो जाएगा। घर बैठे एक टोल फ्री नंबर पर शिकायत करते ही पुलिस विभाग सक्रिय हो जाएगा। ऐसा हर शिकायत पर 24 घंटे के अंदर कार्रवाई करना थानेदार की मजबूरी होगी। अगर समय पर कार्रवाई नहीं हो सकी तो थानेदार के साथ ही एसडीपीओ तक भी कार्रवाई शुरू हो जाएगी। बिहार में शराब से जुड़ी कोई भी शिकायत toll free number one double five four five पर की जा सकेगी। और अंत की बड़ी खबर, इंटरमीडिएट में ऑनलाइन एडमिशन की तैयारी, बिहार बोर्ड ने स्कूलों को विषयवार सूची की जारी, अब मांगी जा रही है आपत्ति, तेरह जून की शाम पाँच बजे तक का है समय फिक्स। जी हाँ, बिहार बोर्ड में इंटरमीडिएट में एडमिशन की प्रक्रिया बहुत जल्द होने वाली है। बिहार बोर्ड ने शिक्षण संस्थानों एवं उसमें विषयवार व संख्यवार उपलब्ध सीटों की सूची को वेबसाइट पर डाल दिया है। संबंधित संस्थानों से इस मामले में आपत्ति मांगी गई है। इसके लिए समय सीमा भी तय कर दी गई है। बोर्ड ने 9 जून से 13 जून तक शिक्षण संस्थानों से आपत्ति मांगी है, जिसके बाद अब माना जा रहा है कि जून में एडमिशन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में 8 जून के बाद बढ़े हुए लॉकडाउन में किसमें छूट मिलनी चाहिए। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।